How to avoid bypass surgery. लोग चाहते हैं कि Bypass Surgery ना हो क्योंकि इतनी बड़ी ऑपरेशन है, पूरे छाती को बीचों बीच काटेंगे वो लोग और वो आड़ी से कटेगी, वो चाकू से नहीं कटेगा। आपने कभी किचन में अपना टाइल्स फिट कराया है, गोल चक्का सा होता है और उसमें बटन दबाते ही घूमने लगती है, उसको यहाँ पे लगा के पूरा बॉडी को स्क्रैच करेंगे, पूरा काटेंगे छाती को और इसको खोलेंगे और हार्ट को by lung heart lung machine में डालेंगे, हार्ट को बंद करके, और फिर पैर की या हाथ की ट्यूब को काट के उसमें चिपकाया जाएगा। तो एक बहुत बड़ा सर्जरी है और कोई भी नहीं चाहते हैं इतना बड़ा सर्जरी किया जाए जिसकी कॉम्प्लिकेशन ज़्यादा है, जिसमें मौत की बहुत ज़्यादा चांसेस है। तो आ, SAOL में इसका आंसर है कि हाँ, Bypass Surgery ना करवाएं। उसके लिए करना क्या है? देखिए, आदमी Bypass Surgery क्यों करवाता है? उसका मेन कारण है कि सर हार्ट अटैक तो नहीं हो जाएगा। कार्डियोलॉजिस्ट उसके मन में घुसाते हैं कि अगर आप बाईपास नहीं कराओगे हार्ट अटैक होगा। पर असली बात अगर वो भूल जाए कि हार्ट अटैक होता कैसे है, अगर मरीज अपने आप को पूछे साहब हार्ट अटैक होगा बाईपास नहीं कराने से या कुछ गलत लाइफस्टाइल जीने से, तो आंसर है गलत लाइफस्टाइल जीने से। अगर आपकी ब्लॉकेज बढ़ेगी तो ब्लॉकेज के ऊपर एक पर्दा होता है, वो फटेगा तब हार्ट अटैक होगा। इसका मतलब है Bypass Surgery से हार्ट अटैक का कोई रिश्ता नहीं है। वो डराने के लिए बोला जाता है कि आपको बाईपास कराना होगा नहीं तो हार्ट अटैक हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। हार्ट अटैक होती है ब्लॉकेज बढ़ने के वजह से। तो अगर हम ब्लॉकेज को ना बढ़ाएं और ब्लॉकेज को रोक दें और ब्लॉकेज को रिवर्स करें तो हार्ट अटैक कभी नहीं होगा। तो क्या करना पड़ेगा उसके लिए? पहला काम है लाइफस्टाइल को चेंज करना, खान पीन रहन सहन बदलना, कोलेस्ट्रॉल ट्राइग्लिसराइड को कम करना, उसके संग उसके जो कारण और हैं एचडीएल को बढ़ाना या ब्लड प्रेशर और शुगर को कंट्रोल रखना, वॉकिंग करना, योगा करना, मेडिटेशन करना, ज़्यादातर फल सब्जी खाना, ये सब अगर लाइफस्टाइल किया जाए तो हार्ट अटैक के चांसेस काफ़ी कम हो जाते हैं और Bypass Surgery नहीं करना पड़ेगा। तो लाइफस्टाइल के साथ हम लोग एलोपैथी की दवाइयाँ भी इस्तेमाल करते हैं। SAOL में हम लोग बोलते हैं काम कर लेते हैं, दवाई दे के कोलेस्ट्रॉल ट्राइग्लिसराइड बीपी शुगर को कंट्रोल ला देते हैं, दवाई दे के आपकी ब्लड को पतला कर देते हैं, दवाई को दे के आपको एंजाइना कम कर देते हैं, तो ये सारी चीज़ें ब्लड प्रेशर शुगर को कंट्रोल कर देते हैं। तो ये हम लोग दवाई से करते हैं। तो हार्ट की बीमारी को अगर ट्रीट करना है बिना Bypass Surgery के तो क्या करना है, एक तो लाइफस्टाइल चेंज करना है और उसके साथ दवाइयाँ लेनी है अप्रोप्रिएट, हम लोग बोलते हैं ऑप्टिमम मेडिकल मैनेजमेंट होनी चाहिए, और उसके साथ हम लोग एक ट्रीटमेंट कराते हैं जिसका नाम है नेचुरल बाईपास। नेचुरल बाईपास का मतलब क्या है कि पेशेंट लेट जाए एक टेबल के ऊपर और ये एक स्पेशल बेड होता है, इसको बोलते हैं ईसीपी मशीन। इस बेड पे लेट जाते हैं, पैरों में जैकेट लग जाता है, ईसीजी कंप्यूटर को फीड हो जाता है और जैकेट सारे पंप करता है ड्यूरिंग डायस्टोल। देखिए हार्ट का दो स्टेज है, एक तो हार्ट पंप करता है सिस्टोल और एक होता है डायस्टोल जिसमें हार्ट पैर को पंप करवा दिया जाता है। तो सिस्टोल में तो हार्ट पंप करता है, पैर में पंप करता है डायस्टोल में, और जब ये बार बार ब्लड पैर से हार्ट की तरफ जाती है तो हार्ट की ब्लड सप्लाई बढ़ जाती है और इतनी बढ़ जाती है कि उसमें नए ट्यूब्स खुलने लग जाते हैं। हार्ट में गॉड ने हमारे, जिन्होंने नेचर ने हमारे हार्ट को बनाया, उन्होंने हार्ट में एक एक्स्ट्रा सेट ऑफ ट्यूब दे के रखा जिनको बोलते हैं कैपिलरीज एंड कोलैटरल्स, उनको खोल दिया जाता है और वो जब खुल जाए तो आपको बाईपास की ज़रूरत नहीं है। इसको बोलते हैं नेचुरल बाईपास। तो इसमें काटने की ज़रूरत नहीं है, एडमिशन की ज़रूरत नहीं है, एक एक घंटे की ट्रीटमेंट होगी ईसीपी का। और इसको बोलते हैं काउंटर पल्सेशन। हार्ट पंप करता है पल्स, पैर पंप करता है काउंटर पल्स। तो मतलब हार्ट जब पंप ना करे तब पैर को दबा के सारी ब्लड को हार्ट में एक्स्ट्रा सप्लाई दी जाती है। हार्ट की ब्लड सप्लाई होती है ड्यूरिंग डायस्टोल, और उस वक्त हार्ट को अगर डबल ब्लड मिल जाए और ऐसा डेढ़ लाख बार मिल जाए तो उनके अंदर इतने सारे ट्यूब खुल जाते हैं कि बाईपास की ज़रूरत ही नहीं है। तो एक है नेचुरल बाईपास, एक है लाइफस्टाइल चेंज, एक है दवाइयाँ, ये तीन की कॉम्बिनेशन बहुत बढ़िया माना जाता है और इससे Bypass Surgery का ज़रूरत ही रुक जाता है, एंजियोप्लास्टी की ज़रूरत ही रुक जाती है। तो अगर आपको डॉक्टर बोल रहा है Bypass Surgery करो, एंजियोप्लास्टी करें, इनको छोड़ें, आप इन तीन को फॉलो करें। और इसके संग आप चाहते हो कि ब्लॉकेज को जल्दी रिवर्स किया जाए तो EDTA करके एक दवाई है जिसको बोलते हैं कार्डियो क्लीन, उसको दिया जा सकता है। होम्योपैथी में भी कुछ दवाइयाँ जो हार्ट के लिए बहुत रामबाण माना जाता है, आयुर्वेदा वालों ने भी बहुत अच्छी अच्छी दवाइयाँ दी है। तो हमारा एम है ऑल्टरनेट वे में हार्ट की ट्रीट करना, बॉडी को काटे बिगर। देखिए बॉडी को काटेंगे उसकी कॉम्प्लिकेशंस होगी, बॉडी को छेड़खानी नहीं करना चाहिए और इसके लिए हम लोग बोलते हैं Bypass Surgery को बंद करो और उसके जगह में करो SAOL lifestyle heart trial treatment, उसके साथ करो दवाइयाँ और उसके साथ करो नेचुरल बाईपास, और साथ में जो जो ऑल्टरनेटिव पॉसिबल है सारे को अपनाओ। तो हार्ट की बीमारी को हम लोग ने ट्रीट किया है लाखों लोगों में, करीब डेढ़ लाख मरीज आज के दिन हमारे साथ चल रहे हैं और जिनको हमने Bypass Surgery से रोका है, एंजियोप्लास्टी से रोका है, and they are doing well. आप भी कर सकते हैं।